खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
अब NRC के मुद्दे पर आते हैं सर। 2004 को अगर याद करें तो कांग्रेस की सरकार थी, यूपीए, कांग्रेस लेड यूपीए की सरकार थी, और तब नागरिकता एक्ट में एक संशोधन किया गया था चौदह ए, जिसके तहत यह कहा गया था कि NRC देश में अनिवार्य है। तो जब 2004 में कांग्रेस लेड यूपीए की सरकार यह कह चुकी है चौदह ए अमेंडमेंट करके कि NRC जरूरी है, तो अब आपकी सरकार क्यों बैकफुट पर आ गई? क्यों जब कहा गया संसद में ओवैसी साहब को अमित शाह ने कहा कि NRC होकर रहेगा, NRC लाएंगे, तो अब यह क्यों कहा जा रहा है कि अभी NRC की तो कोई बात ही नहीं है? जब अनिवार्य है तो है।
देखिए, पहले बता,
जब आपसे पिछली सरकार कह चुकी है अनिवार्य है, तो आप क्यों कंफ्यूज हैं?
<clears throat> जवाब बहुत स्पष्ट है। सिटीजनशिप एक्ट का सेक्शन 14 ए है, जिसको लागू किया मनमोहन सिंह की सरकार ने 3/12/2004 को, जिसमें हुआ NRC और नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स बनेगा।
जी,
आप सही कह रहे हैं।
हम्म
उससे मनमोहन सिंह नहीं कहा कि हम नहीं इसका समर्थन करेंगे। और उस समय मनमोहन, मनमोहन जी के साथ कौन खड़े थे? सीपीआई, सीपीएम, शरद पवार, लालू प्रसाद, मुलायम सिंह यादव, सभी खड़े थे। तब तो आपने विरोध नहीं किया।
हम्म
देखिए, हमारे प्रधानमंत्री ने क्या कहा है, अभी कोई बातचीत नहीं हुई है, क्योंकि सिटीजनशिप रूल 2003 के अंतर्गत NRC कैसे होगी इसका एक प्रावधान है।
हम्म
और मैं आपको बता दूं, पहला है, पहले एक नोटिफिकेशन होगा जिसमें NRC का पीरियड बताया जाएगा, कब से कब तक चलेगा। फिर पूरा वो एक ड्राफ्ट बनेगा, उसका वेरिफिकेशन होगा, उसमें किसी की आपत्ति है तो आपत्ति पर सुनवाई होगी, सुनवाई के बाद फैसला होगा, फिर अपील होगा, अपील के बाद निर्णय होगा।
जी,
तो ये कुछ नहीं अभी हुआ है। नरेंद्र मोदी की सरकार कानून के अनुसार काम करती है, आप जान लीजिए। हम कांग्रेस नहीं है कि बिना कानून के अनुसार काम करें। अगर NRC करना भी है तो कानून की प्रक्रियाओं के अनुसार करना है, जो चर्चा भी नहीं हुई है। तो यही तो मोदी जी ने कहा था।
लेकिन जनता में क्या मैसेज जा रहा है? देखिए, ट्विटर पर अभिषेक पूछ रहे हैं कि क्यों NRC npr पर शाह संसद में कई बार बोलते हैं कि सीएबी के तुरंत बाद NRC लाएंगे, मोदी जी बोलते हैं इस पर कभी कोई चर्चा नहीं हुई। फिर अमित शाह कहते हैं कि हमारा NRC लाने का प्लान नहीं है, npr करेंगे जो NRC से अलग है, जबकि किरण रिजिजू का संसद में बयान है कि npr का npr पहला कदम है NRC की तरफ।
अब आप किरण रिजिजू, अच्छा, जब मैं किरण रिजिजू पर जा रहे हैं तो मैं चिदम्बरम साहब को दिखा दूं क्या, गुणी विद्वान गृह मंत्री, उन्होंने कहा कि NRC npr का सबसेट है।
तो आप क्या खुद कंफ्यूजन नहीं फैला रहे हैं?
देखिए, जो प्रधानमंत्री ने कहा कोई कंफ्यूजन नहीं है।
हम्म
एक होता है इरादा, एक होता है करने की प्रक्रिया, और करने की प्रक्रिया में जो कानूनी मैंने बताया, एक गजट नोटिफिकेशन होगा, उसका डेट तय होगा, पीरियड तय होगा, प्रक्रिया होगी, उस पर कोई फैसला नहीं हुआ है। तो यही तो पीएम ने कहा, तो इस पर परेशानी किस बात की है मुझे समझ में नहीं आता। वो फैसला होगा, आपको बताएंगे, और कुछ छुपा के नहीं करेंगे, देश को बताकर करेंगे।
हम्म तो मतलब NRC आएगा।
आएगी जरूर तो बताकर करेंगे, मैंने आपको बता दिया ना, उसकी जो कानूनी प्रक्रिया है उसके अनुसार बताएंगे।
लेकिन आप जितना ज्यादा जागरूकता नागरिकता कानून को लेकर के फैला रहे हैं, उतने ज्यादा अब प्रोटेस्ट बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि प्रोटेस्ट हुए और शांत हो गए, अब उस, उस तरह के हिंसक प्रोटेस्ट नहीं हो रहे, हिंसक वारदातें नहीं हो रही। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि क्या आप इसे अपनी सफलता मानते हैं कानून व्यवस्था की, या फिर इस बात की कि आप समझाने में युवाओं को कामयाब रहे कि इस तरीके के पत्थरबाजी की जरूरत नहीं है, यह कानून उनके विरोध में नहीं है, उन्हें देश से बाहर नहीं करेगा, या फिर या फिर या फिर ये बाकायदा आप मानते हैं कि चूंकि ये फंडेड था इस वजह से ये अपनी उम्र जी करके खत्म हो गया।
देखिए, मैं, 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 मैं आपसे फिर कहूंगा, देखिए मैं दो बातें कहूंगा। हम देश के किसी नौजवान बच्चे को समझाने के लिए तैयार हैं, बातचीत करने को तैयार हैं, अगर किसी को कंफ्यूजन है उसको भी बताने को तैयार है। लेकिन जो प्रायोजित पत्थरबाजी नहीं, ठीक है, तो समझे भी तो बात उनको समझाई भी गई, कहीं सख्त कार्रवाई भी हुई तो हिंसा कुछ प्रायोजित जरूर था।
लेकिन सर वही बच्चे तो सड़क पर थे। हम्म।
लेकिन चूंकि आपने विषय उठाया है तो मैं आपसे कुछ अपने तरीके से सवाल करना चाहता हूं।
जी।
करूं क्या?
बिल्कुल।
क्योंकि आपका चैनल देश, देश में देखा जाता है।
हम्म।
देश में वोट देने के लिए नागरिक होना जरूरी है।
हम्म जी।
क्या आप सिर्फ नागरिक होकर वोट हो सकते हैं क्या? नहीं, आपका नाम वोटर लिस्ट में रखना पड़ेगा और आपको वोटर आई कार्ड भी चाहिए या कोई पासपोर्ट चाहिए वोट देने के लिए। तो क्या आप कर सकते हैं क्या? ये तो वोटर लिस्ट हर दो साल में रिवाइज होती है ना।
हम्म।
आज आप जाइए, क्लिक ऑफ द बटन दबाइए इलेक्शन कमीशन का, आपके माता का नाम, पिता का नाम पूरा वोटर लिस्ट में आ जाएगा। तब तो आप परेशानी नहीं करते हैं। पासपोर्ट के लिए, मोटर व्हीकल्स के लाइसेंस के लिए, पैन कार्ड के लिए आपको तो कोई दिक्कत नहीं होती है। और एक मैं बड़ा सवाल करता हूं, क्या आप अमेरिका में ऐसे घुस सकते हैं? या तो आप सिटीजन होइए या वीजा चाहिए। इंग्लैंड में, स्कॉटलैंड में, स्विट्जरलैंड में, जर्मनी में, हॉलैंड में, नीदरलैंड में, जापान में, ये सब देश कौन है? डेमोक्रेटिक कंट्री है। मैंने एक भी तानाशाही की बात नहीं की। तो अमेरिका में हो तो ठीक है, इंग्लैंड में तो हो ठीक है, स्वीडन में हो तो ठीक है, जर्मनी में हो तो ठीक है, लेकिन भारत करें तो सड़क पर कुछ लोग उत्पात करें, ऐसे कैसे चलेगा भाई?